फाइनली जो इंतजार था वो आ चुका है। जी हाँ, बिहार बोर्ड परीक्षा 2023 में जो एग्जाम होने वाली है उसका डेट शीट जारी कर दिया गया है बिहार बोर्ड की तरफ से। तो आज मैं यहाँ पे आपको बताएंगे Science, Commerce और आर्ट्स के क्या आपका डेट शीट है, किस दिन कौन सा सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला है। लेकिन हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से प्रॉपर वे में बताने वाले हैं कौन से समय में किस सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला, Science का, फिर Commerce का, फिर आर्ट्स का, इसी तरीके से बहुत ही प्रॉपर वे में रहने वाली है। तो आप आराम से अपना कॉपी और पेन लीजिए और प्रॉपर इसको नोट डाउन करते चलिए, है ना। बहुत ही आसानी से यहाँ पे आप लिख सकते हैं, जान सकते हैं। साथ ही साथ देखिए, बिहार बोर्ड ने 10वीं और 12वीं वार्षिक परीक्षा 2023 की डेट शीट जारी कर दिया है। नीचे Science, Commerce और आर्ट्स के डेट शीट दिया गया है, जो कि अभी हम आपको अच्छे से बताएंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं टाइम टेबल देखना और किस डेट को कौन सा एग्जाम है आप लोग आराम से नोट करिएगा। दोस्तों इससे पहले हम लोग डेट शीट देखना शुरू करें, इससे पहले आप लोग से निवेदन ये है कि आप लोग को अगर ऐसे वीडियोस अच्छी लगती है, ये न्यूज़ अच्छा है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे आप हमें कमेंट करके बताइएगा आपकी तैयारी कैसी चल रही है, है ना। चलो हमने यहाँ पे डेट शीट देखना स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले Science वाले बच्चों के लिए बात कर लेते हैं, फिर जाके हम लोग Commerce वाले के लिए, फिर जाके आर्ट्स वालों के लिए, मतलब एक ही वीडियो में सभी के लिए हम आपको टाइम टेबल बता देने वाले हैं, ठीक है। तो जरा सा Commerce और आर्ट्स वाले बच्चे इंतजार करें, जल्द ही आपको बता रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए आपका बोर्ड एग्जाम जो है ना दो सिटिंग में होने वाला है। अभी हम Science वालों बच्चों के लिए पहले बताते हैं और इसी वीडियो में Commerce और आर्ट्स दोनों का बताएंगे, ठीक है। Science का एग्जाम देखो फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सिटिंग दो सिटिंग में होने वाली है, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे दो सेकंड, सेकंड सिटिंग में कोई सब्जेक्ट ही नहीं है, तो आप ये हटा ही दो, ठीक है। Science वालों आपके लिए सेकंड सिटिंग है ही नहीं, ठीक है। आपके लिए सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट सिटिंग है, जो कि आपका एग्जाम होने वाला है 9:30 से लेके 12:45 बजे तक, ठीक है। नौ बजे, नौ बज के तीस मिनट सुबह से आपका एग्जाम स्टार्ट होगा और 12:45 तक आपका एग्जाम चलेगा। तो सबसे पहला दिन 1 फरवरी 2023 को जो पहला दिन है उस दिन कौन सा सब्जेक्ट होने वाला है? मैथमेटिक्स, गणित विषय का एग्जाम होने वाला है। 2 फरवरी 2023 को एग्जाम जो होने वाली है कौन सा सब्जेक्ट है आपका? फिजिक्स, ठीक है, यानी भौतिकी का आपका परीक्षा होने वाला है। 3 फरवरी 2023 को जो एग्जाम होने वाली है केमिस्ट्री, यानी रसायन शास्त्र की आपकी एग्जाम होगी। 4 फरवरी को इंग्लिश का एग्जाम होगा, जो इंग्लिश आप लोग 100 मार्क्स कहते हो, ठीक है, 100 मार्क्स, उसका आपका परीक्षा होने वाला है, है ना। उसके बाद आपका 6 फरवरी को, ठीक है, बीच में एक, अ, 5 को बंद है संडे को, और आगे यहाँ पे 6 फरवरी को जो है ना बायोलॉजी का परीक्षा होने वाला है, जीव विज्ञान का, ठीक है। साथ ही साथ अगला दिन यानी 7 फरवरी को 2023 को आपका हिंदी का एग्जाम होने वाला है, जिसको आप लोग हिंदी 100 मार्क्स कहते हो, है ना, हिंदी 100 मार्क्स कहते हो, उसका परीक्षा होने वाला है, ठीक है। और 8 फरवरी को जो लोग, अ, ये सब्जेक्ट लिए हुए हैं, उर्दू लिए हैं, मैथिली लिए हैं, संस्कृत लिए हैं, भोजपुरी लिए हैं, मगही लिए हुए हैं, ठीक है, तो ये सारे चाहे बंगला लिए हुए हैं, तो ये सारा एग्जाम जो है ना 8 फरवरी को होने वाला है, ठीक। फिर उसके बाद 9 फरवरी को जो है एग्रीकल्चर, जो लोग साइंस वाले बच्चे एग्रीकल्चर अगर अपना एडिशनल रखे हुए हैं तो उन लोग का एग्जाम 9 फरवरी को होगी। मतलब साइंस वाले बच्चे आपके लिए यहाँ पे बस इतना ही था, ये सारा सब्जेक्ट है। आप इसका क्या कर सकते हैं, आराम से अपने कॉपी में इसको नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है, इसको कॉपी में नोट डाउन कर सकते हैं, और नहीं तो आराम से इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप आराम से इससे सीख जाएंगे, है ना। तो स्क्रीनशॉट जल्दी से आप लोग ले लीजिए। चलो अब हम लोग यहाँ पे हम बात करते हैं किसके बारे में, Commerce के बारे में। ओके, सो साइंस वाले बच्चे आप लोग लाइक कर लीजिए, तब आप इस वीडियो को छोड़ के जाइएगा। पहले आपको अगर देखना है Commerce वाले और आर्ट्स वाले का टाइम टेबल क्या क्या है तो रुक जाइए थोड़ा सा, है ना। ओके, सो आ चुका है Commerce वाले बच्चों के लिए टाइम टेबल। तो आप लोग का परीक्षा जो होने वाला है दो सेटिंग में, फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सिटिंग। फर्स्ट सिटिंग में नौ तीस से लेके बारह पैंतालीस तक परीक्षा होगा, ठीक है, और सेकंड सिटिंग में एक पैंतालीस से लेके पाँच बजे शाम तक आपकी परीक्षा होने वाली है, ठीक है। पहला दिन आपका एग्जाम होगा चार फरवरी से आपका एग्जाम शुरू होगा, चार फरवरी दो हज़ार तेईस से, ठीक है। पहला दिन आपका परीक्षा जो होगा इंग्लिश, अंग्रेजी विषय का होगा, यानी इंग्लिश हंड्रेड मार्क्स जिसको कहते हैं, ठीक है। साइंस वाले बच्चों के साथ ही होगा, ठीक है, साइंस वाले बच्चों के साथ ही होगा, इसलिए चार फरवरी को यहाँ पे आपका परीक्षा है और सेकंड सेटिंग में आपका कोई परीक्षा नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद छह फरवरी को आपका परीक्षा होने वाला है, पांच को बंद है, ठीक है। छह फरवरी को आपका एक परीक्षा होने वाला है, फर्स्ट सिटिंग में कोई सब्जेक्ट नहीं, सेकंड सिटिंग में आपका बिजनेस स्टडी है, यानी जिसको आप बीएसटी कहते हो ना, बीएसटी का आपका परीक्षा होने वाला है, ठीक है। फिर उसके बाद सात फरवरी दो हज़ार तेईस को आपका परीक्षा होने वाला है हिंदी, जिसको आप लोग हिंदी सौ मार्क्स कहते हो, ठीक है। तो हिंदी सौ मार्क्स के आपकी परीक्षा होने वाली है सात फरवरी को। साथ ही साथ Commerce के बच्चों के लिए ना थोड़ा सा यहाँ पे ना मतलब ये खराब पॉइंट एक बोल सकते हैं, इकोनॉमिक्स यहाँ पे दे दिया है, साथ ही साथ हिंदी के साथ में इकोनॉमिक्स, तो एक बैड न्यूज़ तो ये है आपके लिए, ठीक है। उसके बाद बात करें आठ फरवरी दो हज़ार तेईस को अगले दिन आपका अगर ये उर्दू, मैथिली, संस्कृत, भोजपुरी, मगही है तो आप दे सकते हैं। और साथ ही साथ सेकंड सिटिंग में इंटरप्रेन्योरशिप, जिसको आप लोग ईपीएस कहते हैं, ठीक है, उद्यमिता कहते हैं, उसका भी परीक्षा होने वाला है, ठीक है। उसके बाद दस फरवरी को आपका अकाउंटेंसी का लास्ट में परीक्षा होने वाली है और साथ ही साथ जिसका कंप्यूटर साइंस है तो सेकंड सिटिंग में कंप्यूटर साइंस होने वाली है। क्लियर? तो Commerce वाले बच्चे भी अपना टाइम टेबल जान गए, है ना। अब चलो हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, हम लोग अब आर्ट्स के बारे में बात करेंगे कि आर्ट्स की क्या टाइम टेबल है। तो अब हम लोग यहाँ पे आर्ट्स वाले बच्चों के लिए टाइम टेबल जो है बिहार बोर्ड की तरफ से जो जारी किया गया है उसको हम लोग देखने वाले हैं। आइए देखते हैं। लाइक नहीं किए हैं वीडियो को तो जरूर से लाइक सब लोग कर लीजिएगा। और चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं टाइम टेबल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहला आपका परीक्षा जो होने वाला है फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सिटिंग में। फर्स्ट सिटिंग का टाइमिंग जो है नौ तीस से बारह पैंतालीस और सेकंड सिटिंग का जो टाइमिंग है एक पैंतालीस से लेके पाँच बजे शाम तक, ठीक है।
फर्स्ट फरवरी यानी एक फरवरी 2023 को जो परीक्षा होगी, अगर मैथ रखे हुए हैं आर्ट्स वाले बच्चे, ठीक है, आर्ट्स वाले बच्चे अगर मैथ रखे हुए हैं तो पहला दिन फर्स्ट सिटिंग में मैथ का परीक्षा और उसी दिन हिंदी का भी परीक्षा होने वाला है, जिसको हिंदी 100 मार्क्स कहते हो, ठीक है, हिंदी 100 मार्क्स कहते हो, ठीक है, तो उसका परीक्षा होने वाला है सेकेंड सिटिंग में, ठीक है। 2 फरवरी 2023 को कोई परीक्षा आपका फर्स्ट सिटिंग में नहीं है, सेकंड सिटिंग में आपका इंग्लिश 100 मार्क्स है, ठीक है, मतलब पहला दो दिन एक तारीख और दो तारीख को आपका हिंदी और इंग्लिश कंप्लीट, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश कंप्लीट, ओके। सो अगला दिन 3 फरवरी 2023 को आपका जो परीक्षा होने वाला है, फर्स्ट सिटिंग में कोई सब्जेक्ट नहीं, सेकंड सिटिंग में आपका ज्योग्राफी यानी जिसको भूगोल कहते हो, भूगोल का आपका परीक्षा होने वाला है, ठीक है। 4 फरवरी 2023 को आपका फर्स्ट सिटिंग में कोई सब्जेक्ट नहीं, सेकंड सिटिंग में हिस्ट्री का परीक्षा होने वाली है, क्लियर। उसके बाद 6 फरवरी, 5 को बंद है, 6 फरवरी 2023 को आपका फर्स्ट सिटिंग में कोई परीक्षा नहीं, पॉलिटिकल साइंस का आपका परीक्षा सेकंड सिटिंग में होने वाली है, ठीक है, राजनीतिक विज्ञान का। उसके बाद 7 फरवरी 2023 को फर्स्ट सिटिंग में कोई परीक्षा नहीं, सेकंड सिटिंग में अर्थशास्त्र का परीक्षा यानी इकोनॉमिक्स का परीक्षा आपका होने वाला है, ठीक है। 8 फरवरी 2023 को फर्स्ट सिटिंग में आपका उर्दू, मैथिली, संस्कृत, भोजपुरी, मगही अगर रखे हुए हैं, ठीक है, तो आप इसका परीक्षा देंगे और सेकेंड सिटिंग में आप जो है यहाँ पे साइकोलॉजी का देंगे, ठीक है, साइकोलॉजी का यानी मनोविज्ञान का। और फिर 9 फरवरी 2023 को आपका परीक्षा जो होने वाला है म्यूजिक, जो भी आर्ट्स के बच्चे म्यूजिक रखे हुए हैं म्यूजिक का परीक्षा देंगे और सेकंड सेटिंग में आप होम साइंस का यानी गृह विज्ञान का आप लोग यहाँ पे देंगे परीक्षा, ठीक है। उसके बाद 10 फरवरी को आपको सोशियोलॉजी का परीक्षा देना है, सोशियोलॉजी का यहाँ पे परीक्षा दोगे, ठीक है। और उसके बाद 11 फरवरी को सेकंड सेटिंग में आपका 10 का कुछ नहीं है, 11 फरवरी को फर्स्ट सेटिंग में कुछ नहीं और लास्ट में सबसे अंतिम में सेकंड सेटिंग में फिलोसफी का परीक्षा होने वाली है, ठीक है। तो कुल मिला के ये आपका टाइम टेबल रहा। आप लोग अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आराम स्क्रीनशॉट क्या लोगे, हम इसका पीडीएफ दे देंगे कहाँ पे, अपने टेलीग्राम चैनल पे, Education BABA टेलीग्राम चैनल जो है वहाँ पे इसका पीडीएफ दे देंगे, आप आराम से डाउनलोड करके अच्छे से इसको रख लेना, ओके। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो आप लोग इस वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, साथ ही साथ चैनल से जुड़े रहिएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अभी अभी जस्ट आप कर लीजिए, पहले करिए करिए पहले, ठीक है, पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर आप नीचे हमें कमेंट करके बताइए। हम आपको इतना आसान बना के दे दिए, जो टाइम टेबल इतना दिक्कत रहता था ना कि किस दिन आर्ट्स का होने वाला है, किस दिन साइंस का, किस दिन Commerce का, तो हम इतना अलग अलग करके दे दिए हैं। साथ ही साथ इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे अपना दे दिए हैं। टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पे आपको मिल जाएगा इसका टाइम टेबल, ठीक है। तो अब देखो एग्जाम में बहुत ही कम दिन बाकी रह गया है, अब अपना जी जान लगा के पढ़ाई करो और जो दिन बाकी है ना एकदम मन से पढ़ो और अच्छा मार्क्स लाओ, ठीक है। और इस इस इतना दिन जो बाकी है ना, मतलब इसमें आप भूल जाओ अपना दोस्त, अपना मोबाइल वगैरह, ये सब मोबाइल का इस्तेमाल भी मात्र लिमिटेड करो। जब आप एजुकेशनल कंटेंट देख रहे होते हैं, अपने बोर्ड परीक्षा की तैयारी से संबंधित कोई वीडियो देख रहे होते हैं, उसी के लिए यूज करो और बाकी सब चीज छोड़ दो। तो अब लग जाओ अपनी बोर्ड परीक्षा में।
और उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। लाइक कर लीजिएगा। चलिए आज के इस क्लास में बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।